नमस्कार, मेरा नाम है साजिब और आप देखना शुरू कर चुके हैं next nine news political byte. और अब देखिए कि ramcharitmanas के मुद्दे को लेकर के जो है सपा में अंतरकलह देखने को मिल रहा है। जी हाँ, जहां पर समाजवादी पार्टी जो है उसके अंदर अंतरकलह, उसके अंदर टूट देखने को मिल रही है। क्यों टूट देखने को मिल रही है? क्योंकि सपा की विधायक जो हैं और सहयोगी दल होने के नाते अपना दल कमेरावादी जो की नेता pallavi patel ने Swami Prasad Maurya पर जो है हमला बोल दिया। अब उन्होंने क्या कुछ कहा है वो आपको सुनना चाहिए। देखिए, pallavi patel ने मुख्यमंत्री आवास को गंगा जल से धुलवाने वाले बयान को लेकर के Swami Prasad Maurya से कहा और कि आप, आपने आपत्ति जताई, ये बात तो सही है, लेकिन वह आपत्ति देर से आई, ये तब होनी चाहिए थी जब ये काम हुआ था। उस वक्त तो वो खुद बीजेपी के साथ थे। अगर उन्हें इतना बुरा लगा तो नैतिकता के आधार पर पार्टी का साथ छोड़ देना चाहिए था। यानी pallavi patel कह रही है कि जिस समय ये बयान आया था उस समय Swami Prasad Maurya भाजपा का एक भिन्न हिस्सा थे और अगर उन्हें सच में बुरा लगा था, राजनीति नहीं कर रहे हैं, तो उसी टाइम उन्हें इस्तीफा दे देना चाहिए था। pallavi patel ने कहा कि ramcharitmanas की चौपाई में लिखा है ताड़ना के अधिकारी, मैं एक नारी हूं और हिम्मत है तो कोई मेरी ताड़ना करके तो देखे। यानी कि उन्होंने कहा कि ये सिर्फ मन में होता है, अगर आप में शक्ति है तो लिखी हुई बातें आप कभी भी गलत साबित कर सकते हैं। मैं भले स्त्री हूं लेकिन ताड़ना करने का अधिकार हिम्मत कोई नहीं रखता। उन्होंने कहा कि मैं दूसरे धर्म ग्रंथों की बात नहीं करती, क्योंकि अगर ramcharitmanas की बात की जाए तो कल कोई आकर यह भी कह सकता है कि बाइबल में लिखा है कि धरती रोटी की तरह चपटी है, उसे हटा दिया जाए। pallavi patel ने कहा कि ramcharitmanas किसने लिखी है, जिन्होंने लिखी वो मात्र एक अनुवादक ही तो हैं। ऐसे तमाम धर्म ग्रंथ जिसे हम सरोकार, जिससे हमें सरोकार नहीं है, उन्हें क्यों पढ़ना, उन पर चर्चा क्यों करनी? क्योंकि जिस चीज को हटाने की बात कर रहे हैं वो सिर्फ पन्नों से हटाने से नहीं हट जाएगी, वो लोगों के मस्तिष्क में जो है शामिल है। तो pallavi patel ने ramcharitmanas को लेकर के जो है हमला किया है और Swami Prasad Maurya को यहाँ पर जो है लताड़ लगाई है। साफ सीधे तौर पर जो है उनसे कहा है कि आप राजनीतिक मुद्दा यहाँ पर बेफिजूल लेकर के आ रहे हैं और बेफिजूल तरीके से आप राजनीति को बस अपना सत्ता सुख साधने के लिए गर्म रखना चाह रहे हैं, जिसमें जनता का बुरा होने वाला है। इस पर आपकी राय क्या है कमेंट करके अवश्य बताइए। तब तक के लिए बने रहिए और देखते रहिए next nine news political byte.